हाई गाईज, वेलकम टो डिशेज हब, तो आज हम बनाने जा रहे हैं कच्ची हल्दी की सबजी, यह बहुत डिलिशेज बनती है और विंटर सीजन में हमारी हैल्थ के लिए बहुत ही अच्छी होती है, बहुत ही एजीली मिल जाती है वार्केट में और इसे बनाना भी बहु बहुत हल्दी होती है, तो इसलिए इसको मैंने वाश कर लिया और इसको हम पील कर लेते हैं, इसको चिलका उतार लेते हैं, तो मैंने इसका चिलका उतार लिया है, देखिए, अब मैं इसको कद्दुकस कर दूँगी, ध्यान रखिएगा इससे हाथ, कपड़े सब पीले हो जाते हैं इसलिए safety से इसको कद्दुकस कीजिएगा तो अब ने कडाई लिए है उसमें मैंने डाल दिया है आप चाहो तो देसी घी भी यूज़ कर सकते हो वैसे इसमें mostly देसी घी यूज़ होता है तो ये देखी हल्दी को मैंने कद्दू कस कर लिया है इस तरह से और घी को गरम कर लिया है उसमें हम डाल देते हैं इसे और इसको हम 5-10 मिने तक मीडियम आज पर इस तरह से फ्राइ कर निकल जाएगा और सबजी में इसका बहुत ही भैतरीन टेस्ट आएगा तो देखिए मैंने इसको फ्राइ कर लिया है 5-10 मिनट हो गए है अभी हम इसमें डाल देते हैं बारी कटा हुआ प्याज प्याज को भी हम 1-2 मिनट के लिए सौते कर लेंगे हलका सा सौफ्ट कर लें आप चाहो तो फ्रोजन वाले मटर भी ले सकते हो वो पहले से ही उबले हुए होते हैं बट मैंने इनको बाल के लिए है क्योंकि ये मैंने कच्छे मटर लिये थे तो इसको डालके एक मिनट के लिए चलाने के बाद अभी हम इसमें डाल देते हैं टमाटर टमाटर जो होता ह वो soft होता है, इसलिए हम इसको बाद में डाल रहे हैं, यह जल्दी कल जाता है, इसलिए हम इसको बाद में डाल रहे हैं, नितो आप अनियन के साथ भी डाल सकते हो, कोई problem नी है, अब इसको भी हम एक दो मिनट के लिए चलाएंगे, थोड़ा soft हो जाएगा, तो अभी हम डाल देते हैं, इसमें मसाले, सबसे पहले हमने डाला है नमक, नमक डालेंगे स्वाद अनुसार, लगबग एक चमच, और इसमें डाल देंगे हम लालमेश पाउडर, एक चमच लालमेश का पाउडर डाल देंगे, और इसमें डाल देते हैं धनिया पाउडर, दो चमच डाल दे यह सब्जी बहुत हेल्दी होती है विंटर में आप जरूर बनाईए आपकी हेल्थ के लिए बहुत अच्छी होती है तो यह मिक्स हो गया है अच्छी से अभी हम क्या करेंगे लो फ्लेम पे इसको ढखके रख देंगे पांच मिनट के लिए ताकि सब्जी अच्छे से पक जा क्योंकि हल्दी जो है सर्द्व में खाय जाती पकी इसकी तासीर गरम होती है व् theaters नालरें तही की तासर है और अच्छा टेस्ट आता है आप होसके तो इसमे बहुत ही गाड़ा दही डालिएगा मेरे पास थोड़ा पतला था इसलिए उसमें थोड़ा सा प्मानी छोड़ द तो यह और भी परफेक्ट लगेगी, तो इसको मैने तेल में बनाया, इसलिए हम इसमें देसी घी का तड़का लगाएंगे, एक अलग पैन में थोड़ा से देसी घी ढालिए, उसमें डालिए थोड़ी से हींग, चुटकी बर और थोड़ा से जीरा डाल देंगे, और डाल दे जेहा ओ क्यांब्स होता है तो जहा है जिए भूड़ काम सब्सक्राइब यह 한다 हिसमें टालना है तो सब्सक्राइब यह बिल्कुल ऑप्शनल है अगर आप नहीं डालना चाहते हो तो आप इसको स्केप भी कर सकते हो और इसको हमने कर दिया है अच्छे से मिक्स तो यह अल्मोस्ट रिडी है बट इसको भी हम फाइनल टच देंगे जो मिलेगा इसे धनिया के पत्तो से इसको मैंने पहले से ही द बनती है और इसको रोटी के साथ या प्रांठी के साथ इसको गर्मा गरम सर्फ कीजिए यह बहुत टेस्टी लगती है बहुत ही आसान सी रेसिपी है और हमारे लिए बहुत जादा हेल्दी है विंटर्स में यह सर्दियों का तोफा है आप लोगी से बिलकुल भी स्किप मत कीजिएगा आप लोगी से जरूर राय कीजिएगा और मुझे जरूर बताईएगा कि आपकी रेसिपी कैसे बनी तब तक की लिए गुडबाई चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा